नाचित परंपरा के तहट चद्दर का अभिषेख होगा यहां की चद्दर हम स्री संद्यानाजी को देने जा रहे हैं ऐसा हमारे आठ मांदारी पीरों ने समक्र बेंपगवान ने यह निरने किया है और उनके उत्रा दिकारी के रोप में जो की स्थान पर रहकर इस्थान की पूचा पाट को आगे बढ़ाएंगे इस्थान की सेवा करेंगे और यहां का विकास आश्रम का विकास आप सब के जीवन का विकास आप सब की सत्मारक का विकास उसमें आप सब के आगे जिस परकार से समाज एकत्रित होकर संगठित होकर अपने जीवन को आगे बढ़ाए और धरम के रास्ते पर चलते होए अपने युवा पिड़ी को उचित मार्क दर्शन प्राप्त हो उसके लिए श्री संद्यानाजी के श्री चर्णों में एतवारनाजी महराज को इस्थान पर एक उत्रा दिकारी के रूप में इस्थान पर सेवा के लिए इस्थान को सुचारू आगे विवस्ता बढ़ाने के लिए उनके उत्रा दिकारी के रूप में बिठाया जाएगा मुझे आसा और विश्वास है कि आप स्री संद्यानाजी के नेतुत्त में रहकर और एतवारनाजी को उनके कंदे से कंदा मिलाकर आगे इस आश्रम को और आगे बढ़ाने का कारे करेंगे और जैसा मारक दर्शन आपको स्री संद्यानाजी से मिलता रहेगा और एतवारनाजी से आश्रम की सेवा निरंतर करते रहेंगे वो तभी सफ़ा लो पाएगी तब सभी ग्रामवासी पूरे भाव से पूरे सर्दा से उनके साथ में नतमस्तक होकर आगे बढ़ेंगे संद्यानाजी माराज हमारे नाजशन परदाए के पूर्व राजा रहे हैं और बहुत ही समानिक संत रहे हैं हमें पूर्ण रूप से विश्वास है कि ये इसी परकार आप लोग उनके साथ और सानिते में आगे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे आने वाले समय में ये आश्रम पूर का आश्रम हरियाने के स्रेश्ट आश्रमों की पंति में खड़ा मिलेगा तो रहते ही बंडारे कायोजन जिस परकार से बारा साल में कुम कायोजन होता है तो मैं मानता हूँ कि संद्यानाज जी के आश्रवाद और नेतुर्त में आप लोग काम करेंगे तो मैं मानता हूँ कि आदा में पांचे वर्सों में एक और बंडारा स्री संद्यानाज जी महराज यहाँ पर कर पाएंगे इसी आशा और विश्वास के साथ आप सभी राम मास्योगा मैं धन्यवाद करता हूँ सभी श्री नाजशित परंप्रा के योगेशरों को आदेश करता हूँ और आप सभी को भावा मस्तनात जी के ओर से दिक के ओर से आशिर्वात देता हूँ सरवे भवन्तु सुकिनाय सरवे संथु निरामया सरवे भजरानी परसंथु मा कस्थे दुख भात भवे आप सब लोग सुकी रहें आप सब लोग उनती को अगरसर हो बोले महायोगी गुरु गोरक्षनाद जी महराज की स्रेशित्स रोमने बाबा मस्तनाद जी महराज की सभी योगे स्वरों की धन्यवाद